हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एजुकेशन सिस्टम इन बिहार का सेकेंड पार्ट। तो फर्स्ट पार्ट में हमने बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को ऑलरेडी कवर कर लिया था और अभी जो हम लोग सेकेंड पार्ट को शुरू करने वाले हैं, सेकेंड पार्ट में हम लोग कुछ वैसे फैक्ट्स को देखेंगे जो चीज़ आप शायद नहीं जानते होंगे, क्योंकि इसमें हम लोग थोड़ा बिहार का हिस्ट्री भी देखेंगे, क्योंकि हिस्ट्री समझना इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर हिस्ट्री समझ जाइएगा आप तो अपने से भी कुछ क्वेश्चंस को सोच विचार करके आप डेफिनेटली बना पाइएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के हम लोग कंटेंट को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला यहाँ पे हम लोगों को ये सब चीज़ तो हमने लास्ट वाली क्लास में ऑलरेडी डिस्कस कर लिया था कि हमारे यहाँ के 80 परसेंट से ज़्यादा स्कूल ऐसे हैं जहाँ पे प्रधानाचार्य नहीं है। हमारे स्कूल के जो नॉर्मल विद्यार्थी हो विद्यार्थी कर रहे हैं, जो शिक्षिक शिक्षक और शिक्षिका होती हैं, वही स्कूल को हैंडल करते हैं। साथ में एजुकेशन में डिस्टर्ब करने वाले नेचुरल क्लाइमिटीज़ भी हमारे बिहार में बहुत ज़्यादा होता है, जैसे कि बाढ़ आ जाता है और साथ साथ में जल जमाव वगैरह, सड़क का अच्छा मतलब ना होना, ये सब चीज़ भी एक तरीके से हमारे एजुकेशन सिस्टम को डिस्टर्ब करता है। फिर हम लोग यहाँ पर एक सरकाज़म भी देखे थे, व्यंग, जिसमें कि कहा गया था कि हम लोग खिड़कियों की संख्या को और ज़्यादा बढ़ा देंगे जिससे कि चीटिंग और बढ़ जाएगी। ये एक नई दुनिया का सरकाज़म है। नई दुनिया जो न्यूज़ डिपार्टमेंट है, न्यूज़ कंपनी है, वो इस चीज़ को पब्लिश की थी। तो ये सब सरकाज़म है। यहाँ इस फोटो से भी हम लोग समझे थे कि हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है एक तरीके से चूड़ी पहने हुए है। चूड़ी पहनने का अर्थ होता है कमज़ोर कहना। ये कमज़ोर हो चुकी है, साथ में इसका जो पेड़ है एजुकेशन का वो ज़मीन से अपरूट कर दिया गया, मतलब उसको उखाड़ दिया गया है और पानी जहाँ रूट में डालना चाहिए वहाँ पे पत्तों पे डाला जा सकता है। That's mean कि एजुकेशन सिस्टम संपूर्ण रूप से देखा जाए तो एब्रप्टेड और डिस्टर्ब्ड है। तो ये एक सरकाज़म है बच्चों, इस चीज़ को कभी भी फीलिंग पे नहीं लेना है। हम ही लोग चाहेंगे भविष्य में इस चीज़ों को ठीक करना तभी ठीक हो सकता है। एक आदमी भी किसी अच्छी चीज़ की शुरुआत कर सकता है, ध्यान रखिएगा। तो चलिए आज का जो मेन कंटेंट है हम लोग उसको देखते हैं बच्चों। देखो, इसमें सबसे पहले हम लोग एक डेटा को देखेंगे जो पास्ट टेंस का डेटा है हमारे बिहार का। इस डेटा को आप याद रखना क्योंकि BPSC और बिहार SSC के एग्जामिनेशन में ये सब डेटा पूछा जा सकता है। तो इसमें क्या-क्या चीज़ दिया हुआ है आप इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। ये एजुकेशन से रिलेटेड डेटा है, तो इसमें यह बताया गया है कि 2001 के समय में, आप इस डेटा को देखिएगा, 2001 के टाइम का ये डेटा बताया गया है कि 2001 में जो बिहार की एजुकेशन परसेंटेज थी, मतलब 100 में से कितने परसेंट लोग एडुकेटेड थे, तो वो सिर्फ और सिर्फ 47% लोग। आप देख सकते हो एक बहुत ही घटिया ये मार्किंग है कि 100 में से 47 लोग ही बिहार के 2001 तक पढ़े लिखे थे।
हेलो। हेलो। हाँ सर।
लेकिन फिर कुछ चेंजेस आए, एजुकेशन सिस्टम को धीरे धीरे चेंज किया गया और फिर एक नया सेंसस आया 10 साल के बाद
नील का है सर। हेलो हेलो।
Hello.
2011 का। आपको पता है 10 साल पे Census होता है, जनगणना होती है, तो जनगणना में बहुत सारे डेटा को निकाला जाता है, डेटा बैंक से कलेक्ट किया जाता है और उसके बाद उसको सार्वजनिक किया जाता है क्योंकि लोग उसको समझ सके कि क्या चेंजेस आए हैं।
Hi. Hello hello hello.
तो वो चेंज हमारा हुआ था सैंतालीस प्रतिशत से बढ़ करके इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत पे चला गया था। तो यह एक अपग्रेड का सूचक है। रजनी कहीं रही हैं सर? हाँ रजनी, आप क्वेश्चन पूछना हो तो पूछ सकती हैं। उसके बाद क्या है, अब एक और पीछे हम लोग जाते हैं, 1951 का टाइम देखते हैं। 1951 के टाइम में देखा जाए तो हमारी बिहार का जो आ, बिहार का जो <clears throat> okay okay ठीक है, दे आप मैं देख लेता हूँ कौन है। देखिए जिनका माइक खुला हुआ है तो बताइएगा हमको, अगर कोई ऐसे होंगे तो उनसे हम पूछ लेंगे क्या बोल रहे हैं कौन क्या। ये क्लास चल रही है, बीच में कोई आदमी नहीं बोलिए, गलत बात है ये। ठीक है, ध्यान दीजिएगा इसमें कि यहाँ पर उन्नीस सौ इक्यावन के टाइम में क्या था कि सबसे कम था हमारे बिहार का एजुकेशन, वो कितना परसेंट था, तो वो था मेरा 13.46%। तो ये बहुत ही कम है, आप देख सकते हो, इतना कम भी नहीं होना चाहिए। अब वैसे भी उस टाइम में देश आज़ाद ही हुआ था, तो देश आज़ाद हुआ था तो इसीलिए कुछ ज़्यादा ऐसा नहीं था। ओके, फ़ोन आ रहा है तो आप क्लास से आ, मतलब थोड़ा देर के लिए बाहर चले जाइए, फ़ोन पे बात कर लीजिए, फिर आप आकर के क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। गुड मॉर्निंग स्वीटू, कोई इशू नहीं है। नेक्स्ट हमारे यहाँ पर आता है, देखो अब मिनिमम तो हमने समझा, जब हमारा हिंदुस्तान आज़ाद हुआ था तो बिहार का लिटरेसी रेट थी कितने परसेंट, तेरह दशमलव चार परसेंट। और सबसे ज़्यादा जो लिटरेसी रेट में इंक्रीजमेंट हुआ था वो 2011 में ही हुआ। सो आप देख सकते हो 60 साल के बाद एक लंबा छलांग मारा किस चीज़ ने, हमारे बिहार की एजुकेशन ने। तो आप यहाँ पे क्या क्या याद रखिएगा बच्चों, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ कि उन्नीस सौ इक्यावन में बिहार की जो लिटरेसी रेट थी वो 13.4% थी और अभी के टाइम में हमारी जो लिटरेसी रेट है 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग वो 61.80% है। और 2001 वाला आप याद रख सकते हो, क्यों याद रखिएगा, क्योंकि हो सकता है BPSC थोड़ा सा अजीब टाइप से क्वेश्चन पूछता है, वो लास्ट वाला सेंसस नहीं पूछता है, पुराना वाला सेंसस पूछ देता है। तो 2001 और 11 को आप लोग याद रखिएगा। तो एजुकेशन में, हाँ जी हाँ जी हाँ संगम, एजुकेशन में ये चेंजेस हैं, याद रखिएगा। तो सबसे अच्छा जो रिजल्ट आया है एजुकेशन में लिटरेसी रेट में, वो 2011 में है, वो है 61.80%। ये यूनिट हम लोग परसेंटेज में देख रहे हैं और ये फ्रीक्वेंसी हमारी 10 साल की है। रेंज कब से कब का है तो 1951 से लेकर 2020 के रेंज को देखा गया है। फिर हम लोग लिटरेसी रेट का एक बार ग्राफ देखेंगे तो यह याद रखिएगा, ऐसे ग्राफ हम लोग अगर इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं बच्चों तो ऐसा ग्राफ जो कि अपवर्ड में इंक्रीज कर रहा हो उस लोग उसको हम लोग पॉजिटिव ग्राफ कहते हैं, याद रखिएगा। आप लोग इस चीज़ को जानते भी होंगे, पॉजिटिव ग्राफ किसको कहा जाता है। देखो इंक्रीजमेंट हो रहा है और वो इंक्रीजमेंट अगर माइनर 0.01% भी हो तो उसको हम पॉजिटिव ग्राफ में देखेंगे। तो बच्चों आप देखिएगा यहाँ पर से, देखो अलग अलग साल में जब जहाँ पर भी मैप को यहाँ पे वो किया गया है, ऐड किया गया है, तो इसमें देखिए ये इंक्रीजमेंट ही है, कहीं भी आप देखिएगा पहले वाले से कम नहीं है, तो इसको हम लोग पॉजिटिव ग्राफ के रूप में समझ सकते हैं। तो बिहार की एजुकेशन सिस्टम बीते 60 साल में बहुत ज़्यादा बदली है, बहुत ज़्यादा मतलब एक्सेस बदली है, आप इसको ध्यान में रखिएगा। फिर हम लोग एक ऑल ओवर इंडिया का स्टेटस देखते हैं। ये स्टेटस हमारा कब का है? ये स्टेटस है हमारा ऑल ओवर इंडिया का, पूरे हिंदुस्तान में बिहार का कितना रैंक आता है। तो आप लोग याद रखना बच्चों, 35वां स्थान है बिहार का एजुकेशन के मामले में, और 35वां कहाँ पर होगा आपको पता चल गया, आप देख सकते हो बिहार यहाँ पर कहाँ पर है, लास्ट में है। तो यहाँ पर हमारा क्या है, बिहार हमारा लास्ट में, एकदम एकदम लास्ट में आ रहा है बच्चों। तो आप इसको समझिएगा कि बिहार की पोजीशन इन एजुकेशन फील्ड एकदम बॉटम पे है, लोएस्ट, और रैंक हमारा कितना मिल रहा है बिहार को, थर्टी फिफ्थ। तो हमारे बिहार में, इंडिया में सबसे नंबर वन पे एजुकेशन में कौन सा राज्य है, तो वो राज्य है उड़ीसा। उड़ीसा को यह रैंक फर्स्ट रैंक इसलिए मिला है क्योंकि वहाँ की एजुकेशन सिस्टम और वहाँ के जो एजुकेशन के मिनिस्टर्स हैं उन्होंने अपने एजुकेशन को अच्छे तरीके से डेवलप किया। आपको पता होना चाहिए कलिंग यूनिवर्सिटी हमारा उड़ीसा में ही है और वहाँ पे एजुकेशन की स्टैंडर्ड को इतना ज़्यादा डेवलप किया गया है भुवनेश्वर में कि आप भी अगर कभी आपके अगर कोई फ्रेंड वगैरह फैमिली के कोई मेम्बर वहाँ पे अगर पढ़ते होंगे तो उनको पता चलेगा कि दिल्ली से भी अच्छी एजुकेशन वहाँ पे प्रोवाइड की जाती है। और यहाँ पर आप देख सकते हो ये टॉप के सिटीज़ हैं, दिल्ली का इसमें नाम भी नहीं आता है, आप इस बात को ध्यान रखिएगा। वैसे भी वो केंद्र शासित प्रदेश है, केंद्र शासित प्रदेश का एक अलग मैप है, मैं आपको बता दूंगा। केंद्र शासित प्रदेश में नंबर वन याद रखिएगा दिल्ली है एजुकेशन के मामले में, आप इस बात को समझते चलिएगा। नेक्स्ट हम लोग आते हैं, यहाँ पर हम लोग एक हिस्ट्री को देखते हैं। किस चीज़ का हिस्ट्री को, तो पास्ट टेंस की हिस्ट्री को, किस प्रकार से हमारे यहाँ की स्टैंडर्ड एजुकेशन की चेंज हुई थी। तो कहें यहाँ, कह रहे हैं यहाँ पे प्राचीन काल में बिहार स्थित नालंदा महाविहार तिला सॉरी तिलाधक महाविद्यालय नालंदा और विक्रमशिला महाविहार विश्वविद्यालय थे। तो पुराने ज़माने में ला मतलब हंड्रेड ईयर्स अगो हम लोग और पहले जाते हैं, सौ साल दो सौ साल पहले के टाइम को देखते हैं, तो उस समय में तीन यूनिवर्सिटीज़ हमारे बिहार में थे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। सबसे पहला था नालंदा यूनिवर्सिटी, उसके बाद है तिलाधक यूनिवर्सिटी और तीसरा नंबर हमारा विक्रमशिला। तीन यूनिवर्सिटीज़ को बिहार में टॉप मोस्ट में रखा गया था। हमारे बिहार में हिंदुस्तान से ही नहीं बल्कि एशिया के अन्य जगहों से लोग आते थे किस चीज़ को, एजुकेशन को गेन करने के लिए। यहाँ शिक्षा करने वाले प्रमुख विदेशी छात्र थे। तो अब यहाँ पर क्या है, हमारे यहाँ बहुत सारे जब दूसरे कंट्री से लोग आएंगे तो वहाँ के टॉप मोस्ट स्कॉलर्स को भी यहाँ पे हम लोग हिस्ट्री में पढ़ते हैं कि कौन-कौन से ऐसे स्कॉलर्स थे जो कि हमारे बिहार में आए थे और वो एजुकेशन को प्राप्त किए थे। तो सबसे पहला व्यक्ति आपको पता होना चाहिए हेनसांग, फाहियान और इत्सेंग, ये तीनों के तीनों चाइनीज थे। अब आप एक चीज़ हमसे पूछो कि सर कौन सी ऐसी बात है कि चाइनीज पिलग्रिमेज को ही हम लोग इंपॉर्टेंस दे रहे हैं। एक्चुअली ये लोग जो हिंदुस्तान आए थे वो बौद्धिज्म के काल में आए थे, बुद्ध के मतलब एक्चुअली उन लोगों को ज्ञान लेना था बुद्ध का, बौद्ध धर्म का ज्ञान लेना था। मेन उनका यही मकसद था इंडिया में आने का। और इंडिया में कहाँ, बिहार में। तो बिहार में वो आए तो बिहार में उनको नॉलेज जो प्राप्ति हुई वो नालंदा से हुई थी। और साथ साथ में तिब्बत के भी दो लोग थे जिनका नाम था तारानाथ और धर्म धर्म स्वामिनी। आप देख सकते हो यहाँ पे the major foreign students who studied were Xuanzang, Fahian and Itsang, ये सब चाइनीज थे। एंड तारानाथ एंड धर्म धर्म स्वामिनी धर्म स्वामिनी ये दोनों तिब्बत के थे। तो आप एक बात ध्यान में रखना, बोथ तिबेटियंस और चाइनीज का बहुत बड़ा योगदान है बौद्ध धर्म को हिंदुस्तान से अपने मुल्क में ले जाने का। याद रखना, बौद्ध धर्म की शुरुआत हिंदुस्तान से हुई थी और यह हिंदुस्तान में ही अनफ्लोरिज्ड हो गया। मतलब हिंदुस्तान में बौद्ध धर्म बहुत कम आपको मिलेगा, जबकि पूरा का पूरा चाइना जो दुनिया का सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला कंट्री है, उसके बाद जापान, मलेशिया और बहुत सारे ऐसे कंट्री आपको एशिया में मिल जाएंगे जो बौद्ध धर्म का पालन पालन करते हैं। और बौद्ध धर्म जो कि हिंदुस्तान से शुरू हुआ था उसका नामो निशान हिंदुस्तान में ही मिट गया था। किनके द्वारा? तो कुछ मुस्लिम इन्वेडर्स आए थे हिंदुस्तान में, उन्होंने ही इस चीज़ को ख़त्म कर दिया। फिर हम लोग नेक्स्ट आते हैं, वर्तमान में बिहार शिक्षा की दृष्टि से एक पिछड़ा हुआ राज्य है। सभी को ये चीज़ पता है कि एजुकेशन के मामले में थर्टी फिफ्थ रैंक होना मतलब समझो आप एकदम पीछे हैं हम लोग। जहां 2011 की अंतिम जनगणना के अनुसार कुल जनसंख्या का इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत भाग ही साक्षर है। तो इसी चीज यही इकसठ परसेंट ही होना एक तरीके से बन जाता है क्या, तो पिछड़ापन को, हमारे बिहार के पिछड़ापन को बताने के लिए यही जो परसेंटेज है एजुकेशन का, मतलब सौ में इकसठ दशमलव आठ लोग ही एजुकेटेड हैं।
नमस्ते साक्षी। इसमें पुरुष की साक्षरता इकहत्तर दशमलव दो परसेंट है। इस डेटा को बच्चों याद रखना, आ, ये डेटा बहुत इंपॉर्टेंट होगा आपके टेस्ट वगैरह के लिए, ठीक है। तथा महिलाओं की साक्षरता कितनी है, तो 51.5% है। बहुत कम डेटा है, मतलब आधी महिला और इकहत्तर परसेंट पुरुष ही सिर्फ साक्षर है। देश के समस्त राज्यों तथा केंद्र शासित क्षेत्रों में साक्षरता की समग्र सूची में बिहार का अंतिम स्थान 35वां है। बहुत खराब बात है, आप याद रखना, ये भी एक डेटा को याद रखना। यहाँ पे जितने इस वाले स्लाइड से जो भी डेटा इंपॉर्टेंट है सबको मैं हाईलाइट करते चल रहा हूँ। आप कोशिश करना इसको नोट करना, तो नोट भी कर लेना, क्योंकि मैं इसका पीडीएफ नहीं दे पाऊंगा, क्योंकि ये छोटा-छोटा कंटेंट है, इसका पीडीएफ अभी नहीं बनेगा। नेक्स्ट टाइम जब रिवीजन करेंगे हम लोग बच्चों तब इसका पीडीएफ बनेगा। तो बिहार में सर्वाधिक साक्षरता रोहतास जिले में, देखो बिहार का सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा जो जिला है उसका नाम क्या है, रोहतास। और सबसे कम साक्षर कौन सा राज्य है हमारा, पूर्णिया। ध्यान रखिएगा ये दो राज्यों को आप लोग ध्यान में रखना, सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा रोहतास के लोग हैं और सबसे कम अनपढ़, मतलब जिसको अनपढ़ नहीं कह सकते हैं, सबसे कम पढ़े लिखा जो हमारा डिस्ट्रिक्ट है वो हमारा पूर्णिया है। रोहतास कितने प्रतिशत है, तिहत्तर दशमलव चार प्रतिशत, और पूर्णिया का कितना परसेंट है, इकतीस दशमलव तीन परसेंट। हम सेम चीज को English में ही पढ़ जाते हैं, English मीडियम के बच्चों के लिए। Presently, Bihar is a backward state from the point of view of education, where according to the final census of twenty to eleven, 61.8% of the total percent is illiterate. मतलब illiterate persons कितने हैं? There are 61.8% people in Bihar is illiterate. In this, male literacy is 71.2%, male are 71.2% literate and females are 51.5% literate. Bihar ranks last, अंतिमा रैंक है 35वां in the overall literacy rate of the state and union territories in India. अगर केंद्र शासित प्रदेश और राज्यों को मिला लो तो सबसे नीचे आता है। <clears throat> नेक्स्ट है the highest literacy in Bihar is from Rohtas district. सबसे ज्यादा पढ़े लिखे लोग कहाँ के हैं, तो रोहतास के हैं 73.4% एंड द लोएस्ट सबसे कम कहाँ के हैं, 31.3%, वो कहाँ के हैं, तो पूर्णिया के हैं। नेक्स्ट है बिहार के उच्च शिक्षा की शुरुआत पटना कॉलेज में शुरू हुई थी, जो पहले कोलकाता विश्वविद्यालय से संबंधित था। तो बिहार में जो शुरुआत हुई थी, मैं आपको बता देता हूँ, पटना कॉलेज की जो शुरुआत हुई थी बच्चों आप इस चीज़ को याद रखना, 1916 में, नाइनटीन हंड्रेड सोलह, उन्नीस सौ सोलह, हाँ, नाइनटीन हंड्रेड सिक्सटीन में, नाइनटीन सिक्सटीन, एटीन में, हाँ, 1960 में पटना यूनिवर्सिटी की इस्टेब्लिश की गई थी, ध्यान रखना इस चीज़ को। और बिहार वासियों ने अठारह सौ निन्यानवे में बिहार में नेशनल कॉलेज की स्थापना की। और बिहार में नेशनल कॉलेज का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था, अठारह सौ निन्यानवे में। अब पटना साइंस कॉलेज उन्नीस सौ सोलह में हुआ था, इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। Higher education in Bihar began with the establishment of Patna College which was earlier affiliated to University of Kolkata. देखो बहुत बड़ी फैक्ट की बात है, आपको ये बात समझ के रखना होगा कि पहले पट, जो हमारा पटना कॉलेज था वह आता था कोलकाता यूनिवर्सिटी के अंतर्गत में, क्योंकि जो हमारा कोलकाता, बिहार, सॉरी वेस्ट बंगाल, बिहार और उड़ीसा सब एक ही प्रांत के अंतर्गत आते थे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के। तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने उस समय कोलकाता को ही पटना का आ, मतलब सेंटर बनाया था एफिलिएशन के लिए, एजुकेशन एफिलिएशन के लिए। Biharis themselves establish the Bihar National College in Bihar in 1899। और ईस्ट इंडिया कंपनी से डिमांड करके अट्ठारह सौ निन्यानवे में, याद रखिएगा अट्ठारह सौ निन्यानवे में बिहार नेशनल कॉलेज की स्थापना करी गई थी। कहाँ? पटना में। और बाद में फिर बिहार नेशनल कॉलेज एक्सटेंड होकर के अलग अलग मगध में चेंज हो गया और पटना यूनिवर्सिटी 1916 में एस्टेब्लिश कराया गया था। फिर आगे आता है कुछ फैक्ट, सॉरी 1916 नहीं 1917 में हुआ था, मैं मिस कर गया था। पटना विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी बच्चों? तो 1917 ईस्वी में हुई थी।
सत्रह।
बिहार विश्वविद्यालय सेवा आयोग का 1961, 1961 में गठन हुआ था, जिसे अब बिहार कॉलेज सेवा आयोग के नाम से जाना जाता है। अब इसको ध्यान में रखना। मोहन नमस्कार। बिहार में वर्ष 1988 में केंद्रीय सहायता के संरक्षण मिशन शुरू हुआ। साक्षरता मिशन के कार्यक्रम को सबसे पहले 1990-91 में मुजफ्फरपुर में गहनता से क्रियान्वित किया गया। अब आएगी बात हमारी साक्षरता मिशन के बारे में, जो बिहार का एक सबसे बड़ा मिशन था, जिसके कारण बिहार में चेंज हुआ किस चीज का, एजुकेशन सिस्टम का। तो 1990-91 में इस चीज की शुरुआत हुई थी, बिहार साक्षरता मिशन। इसके अंतर्गत बिहार के जितने भी डिस्ट्रिक्ट हुआ करते थे वहाँ एजुकेशन को एक प्राइमा फेसिया बनाया गया, मतलब महत्वपूर्ण बात बनाई गई कि आपको एजुकेशन लेना अनिवार्य हो गया है। नेक्स्ट है बिहार राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग का गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में हुआ था। उच्च शिक्षा के लिए बिहार में तेईस विश्वविद्यालय हैं, ध्यान रखिएगा करंट डेटा के हिसाब से तेईस विश्वविद्यालय हैं, जिसमें बाईस पारंपरिक है और एक ओपन स्कूल है। मतलब ओपन स्कूल का मतलब वहाँ विद्यालय स्कूल में, विद्यालय में वहाँ की यूनिवर्सिटीज में बच्चे जाएं या ना जाएं मैटर नहीं करता है, और फिर भी आप वहाँ से एजुकेशन प्राप्त कर सकते हैं।
नहीं चला मेरा।
रोजगार परक शिक्षा के लिए राज्य में अट्ठाईस इंजीनियरिंग कॉलेज हैं, ग्यारह मेडिकल कॉलेज हैं, छः आयुर्वेदिक या यूनानी कॉलेज हैं और दो पशु चिकित्सा कॉलेज के साथ साथ में छह कृषि महाविद्यालय हमारे यहाँ स्थित हैं। जितने भी डाटा को मैं लास्ट वाले स्लाइड में, इस वाले स्लाइड में बताया है, आप इसको प्लीज़ नोट कर लीजिएगा, क्योंकि एमसीक्यूज अब मैं आपको यहाँ से क्वेश्चंस आ सकते हैं। अभी थोड़ी ही देर में मैं यहाँ पर एक एमसीक्यू का ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइज करूँगा, उस एमसीक्यू में आपको लाइव में करा देंगे, फिर बाद में उसका पीडीएफ भी दे देंगे कि आप खुद से भी उसको कर लोगे। तो हम लोग अभी तुरंत थोड़ी देर में पाँच मिनट के अंदर में उस एमसीक्यू लाइव एमसीक्यू को शुरू करेंगे। आप लोग भी जवाब दे सकते हो, वैसे उसमें सारा का सारा जवाब मैं ही दूंगा, ठीक है। यहाँ English में लिखा हुआ है Patna University was established in 1917, Bihar University was constituted in 1961, literacy rate was literacy mission was first started in Bihar in 1990 and 1991, इसके बीच में हुआ था। Bihar State University Commission was situated established in 1985। There are 23 universities for higher education, 22 traditional and 1 open university, मैंने बताया आपको। 28 इंजीनियरिंग कॉलेज है, 11 मेडिकल कॉलेज है, 6 आयुर्वेदिक और यूनानी कॉलेज है और 2 वेटनरी कॉलेज के साथ साथ में 6 एग्रीकल्चरल कॉलेज हमारे बिहार में है जो कि एम्प्लॉयबल एजुकेशन प्राप्त कराते हैं। मतलब कि यहाँ से पढ़ने के बाद आपको कहीं ना कहीं रोजगार जरूर मिल जाएगा। तो आशा करते हैं आपको यहाँ पे जितनी भी चीज़ें मैंने बताया है सब चीज़ आप अच्छे से समझ गए होंगे। तो देखो बच्चों, अब भी हम लोग क्या करने वाली हैं, हमारी स्लाइड कंप्लीट हो गई है और बिहार स्पेशल में एजुकेशन का जो स्टेटस था हमारे बिहार का, मैंने इसको पूरा का पूरा कंप्लीट कर लिया है। अब भी बस 2 मिनट के अंदर में शुरू होगी हमारी स्पेशल एमसीक्यू सीरीज। आप लाइव में रहिएगा, लाइव में ही हम लोग एमसीक्यू को डिस्कस करेंगे और साथ साथ में आपसे भी कुछ क्वेश्चन पूछेंगे। अगर आप जवाब देना चाहोगे तो आप नीचे जो हमारा कमेंट सेक्शन है उसमें आप जवाब दे सकते हो, ठीक है बच्चों। तो चलिए हम लोग उस चीज़ को शुरू करते हैं।